तो ये बात है आज से दस दिन पुरानी, और मैं गया था आपके उत्तराखंड के देहरादून शहर में और टाइम हो रहा था छः बज के पैंतीस मिनट। तो दोस्तों सीन कुछ ऐसा हुआ कि जैसे ही मैं देहरादून पहुंचा, मैंने सोचा कि थोड़ा पहले घूम लिया जाए, क्योंकि देहरादून आए हैं तो थोड़ा बहुत घूमेंगे ही। बट हुआ ऐसा कि मुझे लगने लग गई थी भूख और मेरे पेट में कूदने लग गए थे चूहे। तो मैंने सोचा पहले थोड़ा बहुत कुछ खा लिया जाए, क्योंकि कहते हैं ना दोस्तों कि पहले पेट पूजा और बाद में काम दूजा।
I will go wherever you go.
तो उसके बाद हम पहुंच गए थे एक छोटे से कैफ़े में और मेरे साथ थे मेरे प्रिय मित्र रौती भाई।
सॉरी यार, भगा दिया तुझे तो।
You want to live, go wherever you go.
तो जो लोग देहरादून के हैं उनको पता ही होगा कि देहरादून के मोमोज़ काफ़ी फेमस है और वैरायटी भी बहुत ज़्यादा है। तो जैसे कि मैं कोटद्वार में हूँ और कोटद्वार के मोस्टली मैंने हर जगह के मोमोज़ खा रखे हैं और यहाँ का टेस्ट मुझे इतना पसंद नहीं आया। बट जैसे कि जो कोटद्वार के देहरादून में जॉब कर रहे हैं या कॉलेज कर रहे हैं तो उनको पता होगा कि वहाँ के मोमोज़ जो हैं उनका टेस्ट काफ़ी अच्छा है, क्योंकि वहाँ का जो टेस्ट है उसमें पैसा वसूल हो जाता है। तो दोस्तों जैसे कि उसके बाद हमने मोमोज़ और नूडल्स खाया, उसके बाद हम लोग घर गए। घर पहुंचने के बाद हमने थोड़ा बहुत डिनर किया और डिनर करने के बाद हम जैसे कि रोज़ पबजी खेलते हैं तो वैसे ही हमने पबजी खेला और उसके बाद हम लोग सो गए। Good night. So good morning friends. तो अगले दिन की सुबह होते ही ऐसा हुआ कि हम लोग बेड से उठे, फ्रेश हुए, नाश्ता किया और निकल गए। तो दोस्तों जैसे कि मैंने लास्ट व्लॉग शूट किया था Kanvashram Gurukul के ऊपर, तो जिसने अभी तक नहीं देखा है वो ऊपर आई बटन में देख सकता है। और जैसे कि दोस्तों हम लोग घर से निकल चुके थे, तो उसके बाद हम लोग कहाँ पहुँचे वो मैं अब आप लोगों को दिखाता हूँ। तो जैसे कि देहरादून में रौती भाई का घर बन रहा है, तो अभी हम उनके प्लॉट में गए हैं। तो भाई सीन कुछ ऐसा था कि अपन लोगों का रात को ही प्लान बन गया था कि सुबह घूमने के लिए जाना है, बट बाकी के जो लोग थे उन्होंने सुबह होते ही प्लान की। तो ऐसा होता है ना कि भाई अगर मुझे हंसी आ रही है या मुझे मजाक करना है या मुझे गुस्सा आ रहा है तो मैं सिर्फ एक ही चीज़ बोलता हूँ, वो है जय श्री राम। बट यहाँ पर What the fuck? तो ऐसा हुआ जब सबने प्लान की माँ बहन एक कर दी तो हमने सोचा क्यों ना अपन लोग घूमने के लिए निकले, वैसे भी देहरादून आए हैं सिर्फ एक दिन के लिए, तो हम लोग घूमने के लिए निकल गए और हम लोग पहुंचे सीधे रौती भाई के दोस्त के घर पे। वहां हमने एक एक चाय की चुस्की ली और फिर हम लोग निकल गए। तो उसके बाद हम पहुंचे रायपुर में एक थ्रिफ्ट नाम से शॉप है। तो हमने सुना है वहाँ पे कपड़े वगैरह बहुत सस्ते प्राइस में मिल जाते हैं, तो हमने सोचा हमको भी कोई बढ़िया सा टी शर्ट मिल जाए तो हम भी ले लेंगे। बट वहाँ पे हमको कुछ पसंद नहीं आया और हम वहाँ से निकल गए।
देखिए कैसे घुर्राटे मार रही है।
I will go wherever you go.
तो ऐसा हुआ, हम रास्ते में जा रहे थे और हमें दिख गए कुछ राइडर्स और हम पहुंच गए एक पुल पे। तो हमने सोचा हमारे जितने भी फ्रेंड्स हैं उनमें से एक रौती भाई ही ऐसे हैं जिनके पास है रेसिंग बाइक और उनके पास है डोमिनार फोर हंड्रेड सी सी। तो हमने सोचा हमारे पास तो ना ही साइकिल है, ना ही स्कूटी है और ना ही बाइक है, और किसी ज़माने में लेंगे वो अलग बात है। तो हमने सोचा आपके ही बाइक के कुछ शॉर्ट्स ले लेते हैं बढ़िया बढ़िया। मज़ा नहीं आया ना, अब आएगा। और कहाँ पहुँचे तो हम पहुँचे एक छोटे से रिसोर्ट में, जहाँ पे हमें एक और फ्रेंड मिला और फिर हम लोग वहाँ से निकल गए। सो फाइनली हमको एक कैफ़े मिल गया। अब हम वहाँ पे रुके और अब हम कैफ़े के अंदर जा रहे हैं।
मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में,
ओम मंगलम भगवान विष्णु नमो मंगलम।
बादलों के ओढ़ के ओढ़नी वादियाँ, गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में।
तो जैसे ही हम कैफ़े में पहुँचे वहाँ पे जो लोग थे उन्होंने काफ़ी अच्छे से हम लोगों का welcome किया और फिर वहाँ पे मैंने देखा कि कैफ़े को उन लोगों ने काफ़ी अच्छे से डेकोरेट करके रखा है और जो हमारा उत्तराखंड नेचर है, जो हमारा कल्चर है, वहाँ पे उन लोगों ने वो दिखा रखा है। तो वो देख के काफ़ी अच्छा लगा। और दोस्तों फिर जैसे कि मैंने सुना कि वहाँ पे ऊपर एक ध्यान केंद्र की कोई जगह है, तो फिर उसके बाद हम लोग वहाँ पे गए, तो वो अब आप लोगों को दिखाते हैं।
अरे पिजोरे पिजोरे मेरे पहाड़ को, अरे पिजोरे पिजोरे मेरे पहाड़।
बोल रहे हम अंधों में काना है, हमें कौन सी होता सही हो जाता।
गाना भी तो गाओ।
नहीं तो नहीं हुआ एक वो भी है। वो कपिल शर्मा धुन लास्ट में।
नैना को मूंद मूंद कैसे मैं चलूं, देख ना सकूं अनजान रास्ते, अनजान रास्ते।
ध्यान केंद्र में हमने ध्यान तो नहीं लगाया, बट जैसे कि थोड़ा बहुत हंसी मजाक वहाँ पे हमने किया और उसके बाद हम लोग ध्यान केंद्र से बाहर आ गए। तो बाहर आने के बाद जैसे कि कैफ़े में आए हैं तो थोड़ा बहुत दोस्तों के साथ फ़ोटोशूट करेंगे ही, तो उसकी कुछ इमेजेस आपको दिखा देते हैं।
तेरी लाग ऐसी लागी, रैन सारी सारी जागी, तेरी लाग।
तो दोस्तों जैसे कि मैं आज थानों में डिंडियाली कैफ़े है, तो मैं वहाँ पे आया हूँ। तो जो ये सामने बैठे हैं मेरे भैया, ये इनका कैफ़े है, तो ये इसके बारे में आप बताएंगे। तो आप भैया आपका नाम क्या है पहले?
मेरा नाम सर प्रवीण ढोंडियाल।
तो आपने जो ये कैफ़े बनाया है डिंडियाली कैफ़े, तो मतलब ये उत्तराखंड कल्चर का मैंने देखा यहाँ पे काफ़ी कुछ है, तो बताओ आपने क्या सोच के बनाया, मतलब ये ऐसा क्या?
जी जी हाँ हाँ जी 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 सर, जो सरकार द्वारा जो होम स्टे योजना चलाई गई उसे सोच के, और दूसरी हमने ये सोचा था कि अपने गढ़वाली अपने गढ़वाल को आगे बढ़ाया जाए।
जी हाँ
अपने जो गढ़वाली रीति रिवाज है वो बिल्कुल ही विलुप्त होते जा रहे हैं, तो धीरे धीरे हमने सोचा कुछ ना कुछ अपने गढ़वाल को आगे बढ़ाया जाए।
जी हाँ जी, ये तो सही है,
सर जी जी ध्यान केंद्र बने।
ठीक है। जो आपने ये ऊपर मतलब ये ध्यान केंद्र बना रखा है, तो मतलब ये क्या सोच के बनाया मतलब आपने?
हाँ जी हाँ जी सर, हमने इसलिए सोच के बनाया है कि एक तो हमने हम फैमिली रेस्टोरेंट के हिसाब से बनाया है, होम स्टे के हिसाब से बना रखा है, ताकि जिसमें हम ड्रिंक अलाउड ना कर पाएँ, स्मोकिंग अलाउड ना कर पाएँ, ओनली फैमिली के लिए बनाया है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। अच्छा, ओनली फैमिली के लिए रेस्टोरेंट।
हाँ, जैसा हम आराम से आके अपना ध्यान कर सकते हैं, अपनी फैमिली एक दो फैमिली अपना एंजॉय करके अपना आराम से रह सकती है इस होम स्टे में।
अच्छा, तो अपना एक बार आप शुभ नाम दोबारा बता दीजिए।
हाँ जी सर, मेरा शुभ नाम प्रवीण ढोंडियाल सर।
तो दोस्तों जैसे कि हम पहुँचे हैं थानों में जो डिंडियाली कैफ़े है, अभी हम वहाँ पे पहुँचे हैं और आप देख सकते हो थोड़ा बहुत कैफ़े काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। आप लोग जब भी देहरादून आओ तो थानों में डिंडियाली कैफ़े यहाँ पे घूमने आ सकते हो। और मेरे साथ जो दो तीन मेरे फ्रेंड्स लोग हैं तो उनसे आप लोगों को मिला देता हूँ। हेलो कर दो यार एक बार सबको, नाम बता दो यार एक बार सबको। ये तो हमारे रौती भाई हैं <laughs> जो हमारे पबजी प्लेयर भी है, ठीक है।
अनुभव बडोनी।
और आपका?
केशव।
केशव, ठीक है। कहाँ से हो आप लोग? देहरादून से ही हो ना?
हाँ जी, हम देहरादून से।
तो जैसे कि सुबह ब्रेकफास्ट में हमने आलू के पराठे खा रखे थे, बट दिन के तीन बज गए थे और हम लोगों को लगने लग गई थी भूख। तो उसके बाद फाइनली हम लोगों ने खाने के लिए ऑर्डर कर ही दिया।
चार प्लेट स्वाले कर दो, ठीक है भाई, दो बुरास की जूस कर दो, दो छाछ कर दो, ठीक है भाई। अभी ये कर यूं छाल देना पैर।
बढ़िया करके
ये तो करंट आया तुम पे? मेरे पे आया भाई बहुत तेज भयंकर करंट मार रहे हैं सब।
उड़ियन का बेटा,
फिर यही सीन सही है
मत जाओ भाई, मत जाओ।
भाई। चल ले यार भाई।
नहीं भाई क्यों जाएगा वो, क्या मतलब इसका?
अबे गर्ल्स भाई, गर्ल्स भी तो जाती है साथ में।
नहीं गर्ल्स की तरह क्यों होना है, जाओ, ये क्या मतलब? और भाई गए तो तुम देख लो, फिर उड़ जाओ, फिर यहाँ वापस मत आना।
अबे चलना यार अबे यार
मैं भी रोक लूंगा कि, पर मैं जाऊंगा साथ में, जंगल में जाऊंगा।
साथ में जाना है। तो फाइनली हम लोगों का खाना आ गया था। वही अब खाना खाते वक्त अगर टाइम लैप्स ना लिया जाए तो फिर मज़ा नहीं आता है, तो इसलिए हमने अपना कैमरा टाइम लैप्स में लगाया और उसके बाद हमने खाना खाना स्टार्ट कर दिया। तो फाइनली हमने खाना कंप्लीट किया और जैसे कि टाइम भी बहुत ज़्यादा हो रहा था इसलिए हम जल्दी जल्दी घर के लिए निकल गए।
कैसी माहिया।
तो दोस्तों कहते हैं ना, प्यार में जुनून है पर दोस्ती में सुकून है, और आज ऐसे ही कुछ दोस्त मेरे साथ हैं।
तुझको रब वो
तो दोस्तों आज जैसे कि मैंने आपको dindyaali cafe दिखाया जो कि देहरादून की थानो जगह में है और वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी वाइब आएगी। तो कभी भी आप लोगों को जाना हो तो आप विजिट कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो ये व्लॉग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, ताकि जितनी भी मैं अच्छी वीडियोस और व्लॉग्स लेकर आता हूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच पाए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय श्री राम।